हमारे यहाँ एक बड़ी पुरानी कहावत है कि नौ दिन चले और ढाई कोस। अब इसका मतलब हम आपको बताते हैं, आप जानते भी होंगे, लेकिन इससे पहले हम आपको बता दें कि ये सब कुछ Bihar की राजनीति और Bihar में एक साल की सरकार पर है। एक साल की सरकार हुई और एक साल का जश्न तक नहीं मनाया गया। आप समझ सकते हैं कि इसके क्या मायने होंगे, जबकि नौ साल पूरे होने पर एनडीए और भारतीय जनता पार्टी अपना जश्न मना रही है और पूरे देश भर में अलग-अलग तरह के कार्यक्रम हो रहे हैं। लेकिन जहां एक तरफ महागठबंधन, खास करके अगर तीन बड़े दलों की बात करें या उसमें ये भी जोड़ सकते हैं कि वाम दलों को मिलाकर के भी चौथा दल है, तो ऐसी स्थिति में Bihar में काफ़ी मजबूत और संख्या बल में भी अच्छी खासी संख्या है जो विपक्ष से बहुत अधिक है। आप समझ सकते हैं कि पूर्ण बहुमत की सरकार एक साल पूरा करने के बाद भी कोई जश्न न मनाए तो इसका सीधा मतलब होता है कि कहीं ना कहीं कुछ तो बात है। ये दिखाना भी चाहिए था अपने विरोधियों को कि हम बहुत खुश हैं और बहुत ज़्यादा संतुष्ट भी हैं, लेकिन ऐसा देखने को नहीं मिल रहा है। जिस तरह से लालू प्रसाद और नीतीश कुमार के बीच कोल्ड वार छिड़ा हुआ है, दोनों एक दूसरे को सिर्फ और सिर्फ इसलिए साध रहे हैं कि लालू प्रसाद को ऐसा लगता है कि 2024 में सब कुछ ठीक-ठाक हो जाएगा और सत्ता उनके हाथ में आ जाएगी, तो वहीं नीतीश कुमार को ऐसा लग रहा है कि वो लालू प्रसाद के साथ रह करके 2024 में कुछ ऐसा जरूर कर लेंगे जिससे कि भारतीय जनता पार्टी के सामने उनकी साख और प्रतिष्ठा दोनों बची रह जाएगी। इस आपाधापी में और आपसी एक दूसरे को सहमत कहा जा सकता है, इसे भीतर ही भीतर जो चल रही है उसको देख करके आपको भी हमने कई बार बताया है कि किस तरह की माहौल बनी हुई है। और ख़ास करके अगर बात की जाए तो न तो जनता दल यूनाइटेड में नीचे के लेवल के कोई कार्यकर्ता खुश हैं और न सबसे शीर्ष पर बैठे ललन सिंह संतुष्ट हैं। ललन सिंह की भाषा और उनका सदन में बोला गया शब्द, हालांकि उन्होंने अकेले दम पर भारतीय जनता पार्टी को इतना जरूर किया है कि औकात बताई है, उन्होंने जम करके अपनी बात रखी है, लेकिन अपनी ही बातों में भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें घेर भी लिया है। तो वहीं आपको बता दें कि नीचे के स्तर के कार्यकर्ताओं से यदि बात करें तो वो संतुष्ट नहीं हैं। खास करके अगर सांसदों की बात करें तो सांसदों को अब इस बात का डर सताने लगा है कि उनका टिकट बचेगा या नहीं, आने वाले चुनाव में वो लड़ पाएंगे या नहीं। इस बात को लेकर के दर्जन भर ऐसे सांसद हैं जो जनता दल यूनाइटेड से हैं, वो अपने लिए ज़मीन तलाश कर रहे हैं और अपनी स्थिति को बनाए रखने के लिए उधेड़ बुन में लगे हुए हैं। तो वहीं आपको बता दें कि राष्ट्रीय जनता दल भी उस मौके का तलाश कर रही है जिसमें नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव दोनों बिल्कुल चुप्पी साधे हुए हैं। सब कुछ सामान्य होने की और दिखाने की कोशिश की जा रही है। और इस बीच में आपने देखा होगा कि किस तरह से नीतीश कुमार के साथ रहने का घाटा और बेइज्जती दोनों बर्दाश्त करनी पड़ रही है, क्योंकि बार बार जो सामने से नज़र आ रहा है उसमें ये बात स्पष्ट हो रही है कि जितने भी भ्रष्टाचार हैं, जितनी भी गलतियां हैं, जो कुछ भी गलत हो रहा है वो सब राष्ट्रीय जनता दल कर रहा है। इसके बाद भी राष्ट्रीय जनता दल के नेताओं की चुप्पी बहुत कुछ कह रही है। खास करके जगदानंद सिंह की बात करें तो जगदानंद सिंह इस तरह की बातों को नज़रअंदाज नहीं करते हैं, बहुत मुखर होकर के बात करते हैं। अनुशासनिक तो हैं ही, साथ साथ वो अपनी पार्टी और अपने पार्टी के कार्यकर्ताओं के प्रति भी सजग रहते हैं। वहीं अगर तेजस्वी यादव की बात करें और उनके कोर टीम की बात करें तो वो भी चुप्पी साधे हुए हैं। इसका सीधा मतलब है कि वो चाहते हैं कि सरकार अभी और कंटिन्यू करे। इन सारी बातों को लेकर के जहां एक तरफ नीतीश कुमार और लालू प्रसाद लंबे समय से एक दूसरे से दूर रहे हैं, 2015 में साथ आए लेकिन संबंध नहीं चल पाया। कुछ दिनों का ऐसा संबंध था कि जैसे लगा कि प्रदेश से उनका भाई आया हो और उसे वो सब कुछ दिखा रहे हों। अचानक से भाई को ये लगने लगा कि भाई ये तो इतना ज़्यादा प्रगति कर गए हैं, और उसके बाद वो अपने साथ उसे जोड़ने लगा और अपने हक हिस्से की बात करने लगा। जैसे ही ये बात समझ में आई नीतीश कुमार को, नीतीश कुमार ने एक और बड़ा गेम खेल दिया और अलग हो गए। अब एक बार फिर से साथ आए हैं। एक साल का वक्त बीत गया है, लेकिन एक साल में नीतीश कुमार के पास ये कोई जवाब नहीं है कि जिस नीतीश कुमार ने लालू प्रसाद और उनके शासन को लेकर के विरोध किया था, भारतीय जनता पार्टी के साथ गए थे, जिसे सेकुलर कहा करते थे, जिसे कॉम्युनल, माफ़ कीजिएगा, जिसे कॉम्युनल कहा करते थे, सेकुलर छवि वाले नीतीश कुमार जो समाजवादी कहे जाते हैं और समाजवादी उन्हें सबसे बड़े जीवित समाजवादी का नाम खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिया हो, उसे भी छोड़ करके बाहर आ गए हैं। लेकिन एक साल से ये लग नहीं रहा है कि बहुत ज़्यादा दोनों के बीच में बॉन्डिंग है और आने वाले 2024 के चुनाव में दोनों मिल करके भारतीय जनता पार्टी को चित कर देंगे। लालू प्रसाद लगातार पटना बैठे हुए थे, लेकिन ऐसा लगता है कि वो अपने मकसद में कामयाब नहीं हो पाए, नीतीश कुमार को साधने में सफल नहीं हुए और फिर से एक बार दिल्ली पहुंचे हैं। दिल्ली में अब कोई बड़ी डील करेंगे, ये बातें भी भीतर ही भीतर चर्चा में आ गई हैं। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।